ना, वो थोड़ा सा ऐसा टॉपिक है जो कंफ्यूज करता है बच्चों को, ठीक है ना, इस- क्योंकि इसमें हमें आधी चीजें हमेशा से बताई जाती हैं, लेकिन इंशाल्लाह आपको क्लियर हो जाएगी ये बात। तो the topic is called belief in predestination, predes predestination and decree, predestination and decree, ठीक है। तो बेटा पहले मैं अपनी बात आपको ये समझाने अ, शुरू करूँगा Predestination, ठीक है ना। इसको समझ लें कि ये Predestination या प्रीडेस्टिन्ड का क्या मतलब है, ये क्या है, हमारा क्या अकीदा है, ठीक है ना। तो Predestination, अच्छा देखो मेरी बात सुनो। सबसे पहले मैं अपने अ, इसके ऊपर लेक्चर स्टार्ट करूँ उससे पहले मैं आपके सामने कुरान की सूरह अनाम की आयत शेयर करता हूँ, जिसके अंदर अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि विथ हिम, यानी अल्लाह ताला खुद के बारे में फरमा रहे हैं, ठीक है, with him are the keys of the unseen, are the keys of the unseen. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मेरे हाथ में अनसीन की कीज हैं। No one knows them, no one knows them except Allah. अल्लाह के अलावा उसका इल्म किसी के पास नहीं है, ठीक है। और फिर इसी आयत में अल्लाह ताला आगे फरमा रहे हैं, क्या अल्लाह ताला आगे फरमा रहे हैं कि not even a leaf falls without, not even, बहुत गौर से समझना ये टॉपिक, हाँ, नॉट इवन, और ये अगर आयत आपने समझ ली ना, टॉपिक बड़े मजे का समझ आ जाएगा। Not even a leaf falls, मैं यहाँ पर कैपिटल कर रहा हूँ टू एम्फेसाइज, विदाउट हिज नॉलेज, ठीक है। और फिर इसी में है बट इज रिटन, ये आयत के आखिर में है, but is written in a perfect record. ये एक आयत हमारे पूरे Predestination के कॉन्सेप्ट को क्लियर करती है। अब देखिएगा कैसे। इस आयत में पहला जो फोकस है वो ये है, पहला फोकस ये है कि अल्लाह की नॉलेज के अलावा दुनिया में कोई भी चीज नहीं होती। इसका मतलब अल्लाह की knowledge is perfect, it is complete. हर चीज अल्लाह ताला को पता है। इसको कहते हैं प्रीडेस्टिन्ड। क्या कहते हैं? प्रीडेस्टिन्ड। अल्लाह ताला को हर चीज पता है, इसलिए अल्लाह ताला ने हर चीज को पहले से लिख लिया है। इस इन दोनों चीजों को कलेक्टिवली हम कहते हैं predestination, pre ordained, pre written, predestined, ठीक है। This perfect record means our belief in predestination and decree, ठीक है। अब सुनिएगा बात को गौर से, देखें जुमला सुनिएगा, एवरीथिंग इज रिटन, ये जुमला गलत है। Everything is written, everything is pre written by Allah. अल्लाह ने हर चीज पहले से लिख दी है। अगर अल्लाह ने हर चीज पहले से लिख दी है, इसका मतलब हमारे साथ जो हो रहा है वो अल्लाह ने पहले से लिखा हुआ है। अगर मिसाल के तौर पे आपके ग्रेड्स अच्छे आते हैं तो वो अल्लाह ने लिखा है, मिसाल के तौर पे मेरे ग्रेड्स खराब आते हैं तो वो अल्लाह ने लिखा है। ये गलत है। ये जो बेवकूफ़ लोग होते हैं ना, वो हमारे अकीदे को इस तरीके से समझाते हैं। आप सुनिएगा अकीदा क्या है। अकीदा ये है कि भाई अल्लाह ने हर चीज़ पहले से लिख दी है। सही है, अल्लाह ने हर चीज़ पहले से लिख दी है बिकॉज, पूरी बात क्या है, because he knows everything. ठीक है, अब मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देके समझाऊंगा। अब देखो इधर, मिसाल के तौर पे आपको ये ऐसा समझ आ जाएगा कि आप बोलोगे बिल्कुल क्लियर हो गई बात। देखें तैयब, मिसाल के तौर पे, ठीक है ना, आपको पता है कि आज सर पढ़ाने वाले हैं Predestination, ठीक है, आपको ये बात पता है, ठीक है ना, you know, इसको समझना बड़े गौर से, you know कि sir is going to teach you, you know that sir is going to teach you Articles of Faith, ये बात आपको पता है, ठीक है। अच्छा, अब ये बात आपको पता थी कि सर आज की क्लास में Articles of Faith पढ़ाएंगे, तो आपने क्या किया, आपने पहले से उसके नोट्स बना लिए, you have pre written the notes, पहले से लिख लिए। समझ गए बात को? तुम्हें पता था कि सर अगली क्लास में ये पढ़ाएंगे, तो तुमने पहले से लिख लिया। तुम्हें क्यों पता था? क्योंकि तुम्हारी ये बात नॉलेज में थी। तो बिल्कुल इसी तरह अल्लाह को हर चीज पता है पहले से, नॉलेज में, तो अल्लाह उसको लिख लेता है। अल्लाह ने, अल्लाह को हर चीज पता है, तो इसलिए अल्लाह ने तमाम चीजों को पहले से अपने पास लिख लिया है। अब बात सुनिएगा गौर से तैयब। देखो तैयब को पता है कि सर Articles of Faith पढ़ाने वाले हैं, सही है, तैयब नो कि sir is going to teach Articles of Faith, तो इसलिए तैयब ने पहले से हर चीज लिख ली। तो इसका क्या ये मतलब हुआ कि तैयब ने लिखा इसलिए सर ने पढ़ाया? नहीं, बात समझ आ रही है? तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि जो हो रहा है वो इसलिए हो रहा है क्योंकि अल्लाह ने लिखा है। नहीं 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 नहीं, जो आपके पास होना है, जो आपके साथ होना है, अल्लाह को इतनी नॉलेज है कि अल्लाह को पता है कि आपके साथ कल परसों क्या होगा, अल्लाह को पता है कि आपके साथ क्या होना है, इसलिए अल्लाह ने उसको पहले से अपने पास लिख लिया है। इसकी मिसाल ऐसी ही है जैसे कि तैयब को पता है कि सर आर्टिकल्स पढ़ाने वाले, तो तैयब ने उसके नोट्स बना लिए। इसका मतलब ये थोड़ी है कि तैयब ने नोट्स बनाए इसलिए सर आर्टिकल्स पढ़ा रहे हैं, नहीं, सर ने तो आर्टिकल पहले से पढ़ाना था इसलिए तैयब ने नोट्स बना लिए, तैयब को पता था सर पढ़ाने वाले।
This is our concept of predestination कि अल्लाह की नॉलेज इतनी बुलंद है, इतनी ज़्यादा है, परफेक्ट है, हर चीज़ का इल्म है अल्लाह को। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं Allah knows what you hide and reveal, Allah knows what was in the past, present and the future. अल्लाह को चूंकि हर चीज़ की नॉलेज है, इसलिए अल्लाह ने हर चीज़ को पहले से लिख लिया है। समझ में आई बात? तो अल्लाह, अगर हम अच्छे या बुरे काम करते हैं, मिसाल के तौर पे इफ़ आई इंसल्ट समवन, तो अगर आप ये कहते हो कि भाई हर चीज़ अल्लाह ने लिखी है, तो इसका क्या मतलब है? अगर मैंने किसी को इंसल्ट किया तो वो भी अल्लाह करवा रहे हैं? नहीं, अल्लाह ने अपने पास लिख लिया होगा कि I will insult everyone, इसलिए नहीं लिखा होगा कि अल्लाह चाहता है हम वो करें, वो अल्लाह ने इसलिए लिखा बिकॉज अल्लाह को पता है कि हम फ्यूचर में क्या करेंगे, तो इसलिए अल्लाह ताला ने पहले से हर चीज़ अपने पास लिख ली है। अल्लाह की नॉलेज ही इतनी ज़्यादा है कि जो जो होगा वो अल्लाह ने पहले से अपने पास लिख लिया है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह ने जो लिखा है हम वो करते हैं। तभी तो अल्लाह ने हमें कहा है अशरफुल मखलूकात। अल्लाह ने कहा है कि मैंने तुम्हें इंटेलेक्ट दिया है, मैंने तुम्हें नॉलेज दी है, तो तुम लोग सही या गलत अपनी मर्जी से करोगे। और देखो मेरी बात सुनना, क्या कह रहा हूं मैं, अल्लाह को पता है कि हम सही या गलत क्या करेंगे। और देखो एक बंदा है, ठीक है, वो या तो राइट करेगा या तो रॉन्ग करेगा। अब वो राइट पे जाएगा या रॉन्ग पे जाएगा ये उसके खुद के हाथ में है, और इसको हम कहते हैं फ्री विल. इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं फ्री विल. मैं राइट चूज कर रहा हूं या रॉन्ग, ये मेरे खुद के हाथ में है। This is my free will. अल्लाह क्यों हम इंसानों के पास फ्री विल है, इंसानों के पास चॉइस है, इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम क्या हैं, हम हैं अशरफुल मखलूकात, we are the superior creations, we possess rational faculty, we possess intellect. तो एक बंदा सही या गलत कर रहा है, अल्लाह ने हमें फ्री विल दी हुई है, it is our own choice. ठीक है सर, इस बात को प्रूफ करें भाई, कुरान में वाज़ेह आयत है, man can achieve anything that he strives for. इसका मतलब सही या गलत या जो भी हम करते हैं इसका फैसला हमारे खुद के हाथ में है। लेकिन या तो मैं सही करूंगा या तो गलत, मैं जो भी करूं या सही करूं या गलत, ये मेरे हाथ में, लेकिन अल्लाह को पहले से पता होगा कि मैं सही करूंगा या गलत करूंगा, इसलिए अल्लाह ने उसको पहले से अपने पास लिख लिया है। बात समझ में आई? एक बंदे के पास, एक बंदे के पास दो रास्ते हैं, ठीक है, वी हैव टू रास्ते, A and B. It is my choice कि मैं ए चूज करूं या बी, ठीक है, लेकिन चूंकि अल्लाह की नॉलेज इतनी ज्यादा है तो अल्लाह को पहले से पता है कि मैं ए चूज करूंगा या मैं बी चूज करूंगा, और चूंकि अल्लाह को पहले से पता है तो इसलिए अल्लाह ने पहले से लिख लिया है। समझ में आई बात? तो अल- अगर मिसाल के तौर पे एक बंदा गलत काम करता है तो इसका मतलब ये नहीं है अल्लाह ने लिखा है।
उस बंदे के खुद के आमाल है, उसका खुद का फैसला है। लेकिन चूंकि अल्लाह की नॉलेज इतनी है कि अल्लाह को पता है कि हर बंदा क्या करेगा, इसलिए अल्लाह ने उसको पहले से अपने पास लिख लिया। मुझे बताएं ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपको? Are we clear on this? समझ में आई आपको चीज? ठीक है, ये सीन है, ठीक है ना भाई। तो अब लास्ट एक एग्जांपल दूंगा और फिर आगे बढ़ूंगा। मिसाल के तौर पे देखो तैयब, मैं जो है ना वो मिसाल के तौर पे ट्रैफिक पुलिस वाला हूँ, ठीक है, और तुम ड्राइवर हो। अब तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, या तो तुम रूट वन पे चले जाओ और रूट टू पे। मुझे मेरी नॉलेज इतनी है बीइंग ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर, मुझे पता है कि तैयब रूट वन पे जाएगा, तो उसको मैं पहले से अपने पास लिख लिया मैंने। तो क्या इसका मतलब ये है कि मैंने लिखा इसलिए तुमने ये चूज किया? नहीं, तुम्हारे पास तो फ्री विल है, तुम्हारे पास तो चॉइस है। बात समझ में आई? So this is the concept of free will. ठीक है, जबरदस्त। ठीक है, ऑल राइट, चलें जी। <laughs> रिश्वत नहीं देना है यार ट्रैफिक पुलिस। <laughs> चलो, गुड सीन है। ठीक है ना। तो दिस इज हाउ हमारी things work in terms of predestination and the concept of free will. ठीक है ना। तो जब हम ये कहते हैं कि अल्लाह ने हर चीज़ अपने पास लिख ली है, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह की नॉलेज इतनी है कि उसको पता है कि हम क्या करने वाले हैं, इसलिए अल्लाह ताला ने हर चीज़ पहले से लिख ली है। अच्छा, अब सुनिएगा एक बात को, ये जो राइटिंग का प्रोसेस है, हम क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला ने हर चीज़ पहले से अपने पास लिख ली है। तो बेटा ये जो राइटिंग का प्रोसेस है, ये अल्लाह ताला ने तीन स्टेजेस में मुकम्मल किया। कितने स्टेजेस में बेटा? तीन स्टेजेस में। ठीक है, सबसे पहला स्टेज क्या था? सबसे पहला स्टेज ये था, अल्लाह ताला ने हर चीज लोहे महफूज में लिखी है। लोहे महफूज क्या है? लोहे महफूज is the guarded tablet. English में हम लोहे महफूज को कहते हैं गार्डेड टैबलेट। अल्लाह ताला ने हर चीज़ लोहे महफूज, जब आप कुरान पढ़ते हैं उसमें लोहे कुरानी है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु, तो ये जो अलिफ लाम मीम है इसको कहते हैं लोहे कुरानी या लोहे महफूज। अल्लाह ताला ने दुनिया में तमाम राज और जो होगा वो हर चीज़ अल्लाह ताला ने लोहे महफूज में लिख ली है fifty thousand years before creation, यानी क्रिएशन होने के से भी पचास हजार साल पहले अल्लाह ने हर चीज लिख दी थी कि इस दुनिया में क्या होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह के पास नॉलेज थी। ठीक है, मिसाल के तौर पे कल एक बच्चा पैदा होगा, वो क्या करेगा, अल्लाह ने पहले से वो लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के पास नॉलेज है। और वो बच्चा खुद क्या करेगा वो तो उसकी फ्री विल है। ठीक है, लेकिन उस अल्लाह को ये बात पता है कि वो बच्चा अच्छा काम करेगा या बुरा, तो अल्लाह ने हर चीज स्टेज वन में कहाँ पर लिखी? दुनिया बनने से पचास हजार साल पहले इन द लोहे महफूज। ठीक है, इसके ऊपर Holy Prophet peace be upon him ने इसकी जो है ना वो वजाहत फरमाई। होली प्रॉफिट ने फरमाया कि वो अल्लाह ताला ने सबसे पहले पेन को क्रिएट किया और अल्लाह ताला ने पेन को कहा राइट। तो पेन ने पूछा what shall I write, तो अल्लाह ताला ने बोला write what will occur and all that has occurred. तो उस वक्त अल्लाह ताला ने तमाम चीज़ें रिकॉर्ड की। ये पहला जो स्टेट है इसके ऊपर इसका जिक्र हमें अगेन सुनान अबू दाऊद के अंदर मिलता है, ठीक है ना। ये पूरा डिटेल से मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बताया। उसके बाद हमारे पास है स्टेज टू, जिसको हम कहते हैं the day of रोज़े अलस्त। रोज़े अलस्त, इस दिन अल्लाह ताला ने तमाम सोल्स को इकट्ठा किया। देखो जो लोग दुनिया में अभी पैदा होंगे, सौ, दो सौ, तीन सौ, हजार साल बाद जो भी लोग पैदा होंगे, ये जो तमाम लोग हैं इनकी सोल्स अल्लाह ताला ने ना पहले से बनाई हुई हैं। अल्लाह ताला ने इनकी सोल्स इस दुनिया में पहले से रखी हुई हैं। समझ में आ रही है बात? तो अल्लाह ताला ने रोज़े अलस्त वाले दिन तमाम सोल्स को जमा किया और पूछा अलस्तु बी रब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा खुदा नहीं हूँ? तो तमाम सोल्स ने कहा बला शाहिदना, you are our Lord. तो इस दिन रोज़े अलस्त वाले दिन अल्लाह ताला ने तमाम सोल्स के बारे में ये लिख दिया कि वो जन्नत में जाएंगे या दोज़ख ही होंगे। क्या अल्लाह ताला इनको जन्नत या दोज़ख में फेंक रहा है? नहीं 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 नहीं। रिमेंबर, अल्लाह को पता है, अल्लाह की नॉलेज ही इतनी है कि एक सोल अच्छा काम करेगी या बुरा, तो अल्लाह ने इस दिन लिख दिया कि कौन सी सोल अच्छा काम करके जन्नत में जाएगी, कौन सी सोल बुरा काम करके। अल्लाह ने लिखा इसलिए अच्छा या बुरा काम नहीं कर रहे, अल्लाह को पता है कि फ्री will का कौन बंदा सही इस्तेमाल करेगा, कौन बंदा गलत इस्तेमाल करेगा। और उसके बाद हमारा स्टेज थ्री है जो हमने एंजल्स के अंदर पढ़ लिया है, जो एंजल्स जो हमारे क्वेश्चन लिखते हैं when the fetus is in in mother womb, कि ये बंदा मेल होगा फीमेल होगा, वो हमने एंजल्स के अंदर उसका जिक्र किया है। तो you can you know use the recording अगर आप वो आपको रिवाइज करना है, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से हमारा अकीदा है किसके बारे में, this is our अकीदा about the predestination, ठीक है ना। हर चीज़ पहले से अल्लाह ने लिख दी है का मतलब ये है अल्लाह की नॉलेज इतनी है कि वो जो है ना वो हर चीज़ के ऊपर कादिर है। और दूसरी तरफ हमारे पास this is this is the concept of decree, ठीक है ना। अब Decree का ये जो कॉन्सेप्ट है ये हमारा ये है कि अल्लाह जो है वो हमारी किस्मत या Decree को अल्लाह ताला टाइमली अपडेट करते रहते हैं। अल्लाह ताला क्या करते हैं, हमारी किस्मत या फॉर्चून या Decree को टाइमली अपडेट करते रहते हैं। टाइमली यानी डेली, वीकली या ईयरली बेसिस के ऊपर। फॉर एग्जाम्पल अल्लाह ताला ने फॉर एग्जांपल मैं आपको एक छोटी सी इसकी मिसाल दे रहा हूँ। एक बंदा है, अल्लाह ताला उसके लिए ना वेल्थ भेजने वाले हैं उसकी किस्मत में, लेकिन उस बंदे ने ज़िना कर दिया, उस बंदे ने अडल्ट्री कर दी, तो अल्लाह ताला उसको वेल्थ देने से रोक देंगे। समझ में आई बात? तो इसी तरीके से आपने सुना है कि सदका, प्रॉफिट की सेइंग है कि चैरिटी रिपल्सेस कैलामिटी। सदका ना, सदका किस चीज को टालता है? सदका बलाओं को टालता है। तो आपके ऊपर एक आफत आने वाली है, आपकी तकदीर, डिक्री इस तकदीर, कदर, मुकद्दर, ये सब एक ही लफ्ज हैं, ठीक है। आपके ऊपर ना एक मुसीबत आने वाली है, आपने सदका दिया तो अल्लाह ताला उस मुसीबत को टाल देंगे। बात समझ में आई? तो हमने ये चीज़ याद रखनी है कि बेटा तकदीर, फॉर्चून, डिक्री, किस्मत का सबका मतलब एक है और ये दो तरीके की होती हैं, ठीक है। एक होती है तकदीर मुबर्रम, ये कौन सी है? ये चेंज नहीं हो सकती है, they can not be changed. For example हम सब ने मरना है, ये चेंज नहीं हो सकता। और दूसरी होती है तकदीर, हर नफ्स को मरना है, दिस इज आवर फॉर्च्यून, हमारी किस्मत में मौत तो है, ये चेंज नहीं हो सकती है, दिस इज कॉल्ड तकदीर मुबर्रम, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल डेथ। और दूसरी तरफ हमारे पास है तकदीर मुअल्लक, विच का जिसका मतलब होता है those decisions which are suspended या which can be changed by अल्लाह ताला। फॉर एग्जांपल जैसे ये एग्जांपल दी चैरिटी वाली बात है, इसी तरह लैलतुल कदर का आप जिक्र कर सकते हो कि मुसलमानों का ये अकीदा है, तनज़्ज़ुल मलाइकतु वरूहु इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल कदर, ये जो आयतें हैं, आप मुसलमानों का ये अकीदा है कि अल्लाह की परमिशन से लैलतुल कदर में फरिश्ते आते हैं और वो हमारे लिए अगले साल नेक्स्ट ईयर का पूरा हमारा फॉर्चून लिखते हैं, इसीलिए कहते हैं लैलतुल कदर हज़ार रात से बेहतर है। तो this is the concept of predestination and decree, ठीक है। तो ये आपके सामने मैंने कॉन्सेप्ट की इलेबोरेशन की। If you have any question so far तो प्लीज।